गाइस कि आप भी चाते हो कि जल्दी जल्दी से आपका लेप कंप्लीट हो जाए क्योंकि जितना जल्दी आपका लेप कंप्लीट होगा ये कार घूमकर वापस आएगा उतना जल्दी से आपको रिवार्ट्स मिलेंगे तो guys और आज के ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा useful है तो इसले इस वीडियो को सुरू से लेकर end तक जरूर से देख लेना पट उसे पहले guys आप सभी लोगों से चोटी सी request है अगर आप हमारे इस चल पे न्यू आए हो पहली बार आए हो मतलब main चीज जो है वो आपका car का speed है क्योंकि जितना तेज आपका car का speed होगा उतना जल्दी जल्दी से आपका जो लेफ हो complete हो जाएगा और आपको जल्दी जल्दी से rewards भी मिल जाएगे तो अब बात करते हैं कि कौन सा तरीका है जिसके मतलब से हमारा car का speed बढ़ जाएगा और car का speed जैसे ही बढ़ जाएगा तो उसके बाद सब अपने आप ही हो जाएगा जल्दी जल्दी आपको reward मिलीगा तो चलिए कर सब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप अपने car के speed को बढ़ा पाओगे ठीक है तो guys सबसे पहला तरीका यह है आपको team power वाले section पर आ जाना है और यहाँ पर आपको यहाँ पर invite का अफस्वन देखने के लिए मिल रहा होगा तो आपको simply अपने friend को invite कर देना है ठीक है और यहाँ पर देखो मेरे friend अल्रड़ी आ चुगा मैंने invite कर दिया था पर invite करने से आपको फायदा क्या होगा मतलब आपके team में जब आपको friend आजेंगे तो आपका speed हो थोड़ा increase हो जाएगा ठीक है आपका speed थोड़ा बढ़ जाएगा मतलब आप invite कर देगे तो उससे कुछ नहीं होगा आपके friend को बोलना कि वो accept करे तो आपके team के अंदर वो आ जाएगा ठीक है लेकिन मैंने आपको main तरीका नहीं बताया है जिसके मतलब से आपके speed बहुत जाना बढ़ जाएगा लेकिन tension मतलो आपको बता तो कैसे आपको speed बढ़ेगा तो इसके लिए बस आपको क्या करना पड़ेगा हम आपको बतातों token तो यहाँ पर daily मिलते हैं game खेलने के बाद में और हमको mission complete करने के बाद में मिलते हैं तो आपके बहुत सारे होंगे तो आपको simply क्या करना accelerate वाले section पर click करके यहाँ पर आ जाना है यहाँ पर जो आपको lap के नीचे time remaining देखने के लिए मिल रहा है यहाँ पर time आप लोग देख सेटों यहाँ पर जितना भी time लिखा है उतना ही time के बाद में जो आपका next lap है वो start होने वाला है समझ रहे हैं और वो आपके car के speed के उपर depend करता है कितना तेज आपका car के speed है उसी सबसे यहाँ पर time लिखा हुआ आता है मैं आपको अभी दिखाता हूँ देखो यहाँ पर मेरे पास में एक token है और अभी इस token से मैं accelerate करने वाला हूँ मतलब car के speed को बढ़ाने वाला हूँ यहाँ पर आप लोग देखो time remaining में लिखा हुआ है 9 घंटा 11 मिनट मतलब इतने time के बाद मेरा next lab start होने वाला है पट guys अभी आप लोग देखना क्या होता है यहाँ पर मैं आ चुक होँग accelerated वाले section के अंदर मैं और यहाँ पर मैंने एक token से accelerated कर दिया है मतलब आप ही मेरा car का speed जो पहले से थोड़ा सा बढ़ गया है ठीक है और यहाँ पर आप लोग देखो मेरा time जो है और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरा time भी कम चुका है 8 घंटा 53 मिनट हो चुका है पहले 9 घंटा 11 मिनट कुछ था आप यहाँ पर देख सकते हो इतना मतलब कम गया time मतलब इतने time के बाद हो मेरा जो next यह lap है वो start होने वाला है समझ रहे हो यहाँ पर guys आप लोग समझ गये जितना speed में आपका car होगा उतना तेजी से आपका आपर जो lap है वो complete होगा उतना जल्दी से आपको rewards मिलेगा जो car का screen होगे जितने भी है सब कुछ आपको मिल जाएंगे ठीक लेकिन guys इस event का pick day 31 तारीक की दिन है जो car का screen हो 31 तारीक की दिन से पहले 31 तारीक की दिन ही मिलेगा ठीक अइसा ही होता है हर event के अंदर की दिन ही हमको reward मिलता है आयूप guys आपको सबको समयजमें आ गया होगा आज किस वीडियो के अंदर बसीत नहीं था आयोप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को like करते हो जाना चैनल पर न्यूप आयो तो channel को subscribe करने के बाद बिल आइकन कोल पर स्रेट कर देना तो गाइस हैर मिलके जल्दी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए वाय वाय जै हिंद जै भारत गाइस खत्म खत्म